जय हिंद। देखिए, आज सुबह से लाइट नहीं है तो हो सकता है कि इस वीडियो में आपको वीडियो की क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं मिले, बाकी analysis में दमदार करूंगा, इस बात की पूरी गारंटी है। इस वीडियो में हम लोग Ankit मेटल्स कंपनी के बारे में बात करेंगे। एक शानदार रिटर्न देने के बाद इस कंपनी में गिरावट का दौर अब जारी है और लोअर सर्किट है कि ब्रेक होने का नाम नहीं ले रहा है। तो इस वीडियो में हम लोग एक complete analysis करेंगे इस कंपनी का और जानने का प्रयास करेंगे कि लोअर सर्किट कितना लंबा चल सकता है। जो लोग इस कंपनी का share अप बहुत ऊपर प्राइस पर खरीद के फंस चुके हैं उनके लिए क्या करना चाहिए और जो नए लोग हैं उन्हें क्या अभी इस कंपनी के share को बाई करना चाहिए या नहीं, हर एक चीज़ का जवाब इस वीडियो में analysis के थ्रू आसान भाषा में ढूंढने की कोशिश करेंगे। आइए बिना देरी किए डायरेक्ट मुद्दे पर आते हैं और काम की बात शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, कंपनी का मार्केट कैप है 160 करोड़ रुपए। मार्केट कैप लिहाज से समझ गए कि एक पेनी स्टॉक है। share प्राइस है ग्यारह रुपया पैंतीस पैसा, जो कि भी डाउन ट्रेंड में है, चूंकि लोअर सर्किट लगा है तो share प्राइस नीचे ही जाएगा। हाई लगा चुका है इक्कीस रुपया पचहत्तर पैसा का। कंपनी का share प्राइस अधिकतम यहाँ तक आया है। देखिए, पिछले साल सितंबर के माह में कंपनी का share प्राइस दो तीन रुपये के आसपास हुआ करता था। दो तीन रुपये से इस कंपनी के share प्राइस में मूवमेंट होना शुरू हुआ और share प्राइस डायरेक्ट उठ कर आ गया आठ रुपये के आसपास। तो लगभग लोगों को दो गुना तीन गुना का प्रॉफिट हो चुका था। लोग प्रॉफिट बुक किए तो share प्राइस थोड़ा डाउन जाने लगा। आठ रुपये से थोड़ा डाउन आया, फिर वहाँ से उठना शुरू हुआ और आया इक्कीस रुपया पचहत्तर पैसा के आसपास, जो जो इस कंपनी का हाई है। अर्थात दो रुपये का share डायरेक्ट इक्कीस रुपया पचहत्तर पैसा तक आया। तो स्वाभाविक है कि इसमें ऑपरेटर्स गेम खेल रहे थे। लेकिन मैं बार बार कहता हूँ, ऑपरेटर्स का होना बुरी बात नहीं है। ऑपरेटर्स के साथ जो रिटेल ग्राहक उसमें पैसा लगाए थे उन लोगों ने भी कमाया। दिक्कत यह है कि जो लोग करीब चौदह पंद्रह रुपये या उससे ऊपर बाई किए होंगे उनको नुकसान हो रहा होगा, स्वाभाविक है नुकसान होना। लेकिन अब इसमें लोअर सर्किट लगा है और share प्राइस डाउन जा रहा है, तो सवाल है कि कहाँ तक नीचे जा सकता है, पहले वो समझ लीजिए। share प्राइस डाउन जा सकता है आठ रुपये के आसपास तक, यहाँ तक सपोर्ट लेवल है। दूसरा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है छः रुपये तक, इससे नीचे नहीं आएगा। अगर आता भी है तो ज़्यादा दिन तक नीचे नहीं रहेगा, फिर उठेगा। यहाँ तक आप बातें समझ गए। अब आइए analysis करते हैं और समझने का प्रयास करते हैं कंपनी फंडामेंटली कितना स्ट्रॉन्ग है, फ्यूचर क्या है इस कंपनी का। समझिए, अभी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का मीटिंग होने वाला है इस कंपनी का चौदह फरवरी को, इसी चौदह फरवरी को सोमवार को। और इस मीटिंग में कंपनी के क्वार्टर थ्री के रिजल्ट आने वाले हैं। क्वार्टर थ्री के रिजल्ट इस कंपनी के लिए बहुत मायने रखते हैं, क्योंकि अगर क्वार्टर थ्री के नतीजे अच्छे आते हैं तो एक बार ऑपरेटर्स फिर इसमें गेम खेलेंगे। ऑपरेटर्स गेम खेलेंगे मतलब कंपनी का share प्राइस ऊपर लेकर जाएंगे, तो जो लोग को नुकसान हो रहा है उनकी भरपाई हो जाएगी, बाकी जिनको नुकसान नहीं हो रहा है उनको भी शानदार मुनाफा हो जाएगा। अभी समझिए कि पिछले बार जो क्वार्टर का रिजल्ट आया था, क्वार्टर टू का रिजल्ट, उसमें कंपनी का रेवेन्यू जो है एक सौ छप्पन करोड़ से बढ़कर दो सौ बारह करोड़ का हो गया था। समझिए तीन माह में एक सौ छप्पन से दो सौ बारह करोड़ मुनाफा होना पेनी स्टॉक के लिए बड़ी बात है। आप देखेंगे तो कंपनी का जो लॉस था उनतालीस करोड़ रुपए का लॉस था, लॉस भी कम हुआ है, उनतालीस करोड़ से सिर्फ ग्यारह ग्यारह करोड़ चौहत्तर लाख रह गया लॉस, अर्थात लॉस भी कम हुआ है। मतलब क्वार्टरली जो रिजल्ट आ रहा है इस कंपनी का उसके हिसाब से देखें तो कंपनी अपना काम काज बेहतर कर रही है या इसका मैनेजमेंट बेहतर होते हुए दिख रहा है। लेकिन यहीं तक सिर्फ बात मायने नहीं रखती है। आगे देखिए, कंपनी के पास रिजर्व है माइनस नौ सौ छब्बीस करोड़, अर्थात रिजर्व के नाम पर कुछ नहीं है। अगर कोई पेंडेमिक आ जाता है तो कंपनी उसमें सस्टेन नहीं कर पाएगी। कंपनी के ऊपर कर्जा है चार सौ सतहत्तर करोड़ का। आप समझिए कंपनी का मार्केट कैप है एक सौ साठ करोड़ रुपए और कर्जा है चार सौ सतहत्तर करोड़ का। और आप देखेंगे तो यह रिजर्व माइनस में बढ़ते जा रहा है, मतलब यह जो टिक ऊपर की तरफ लगा है यह यह बता रहा है कि इसका जो रिजर्व माइनस में है वो साल दर साल बढ़ते जा रहा है। और जो डेप्ट है चार सौ सतहत्तर करोड़ का, उसमें नीचे की तरफ टिक लगा है, मतलब कंपनी अपने डेप्ट को साल दर साल कम कर रही है। तो ये अच्छी बात है कि कंपनी कर्ज को कम कर रही है, लेकिन कंपनी का रिजर्व भी नहीं बढ़ रहा है, यह भी हमें देखना होगा। इसके अलावा देखें तो कंपनी के एसेट्स जो हैं एक हज़ार दो सौ सोलह करोड़ रुपए के हैं, जबकि लियाबिलिटीज़ देखेंगे तो एक हज़ार नौ सौ पचास करोड़ रुपए के हैं। लियाबिलिटीज़ मतलब वह रुपया या वह चीज़, वह वस्तु जो दूसरों को लौटानी होती है, तो लियाबिलिटीज असेट से कम होना चाहिए, लेकिन यहाँ कंपनी के लियाबिलिटीज असेट से ज़्यादा हैं। और आप देखेंगे तो साल दर साल लियाबिलिटीज बढ़ते जा रहा है और असेट्स कम होते जा रहा है, मतलब जो चीज़ बढ़ना चाहिए वो कम हो रहा है और जो नहीं बढ़ना चाहिए वो बढ़ रहा है। तो यहाँ यह भी ठीक नहीं है। प्रमोटर्स के पास इकहत्तर प्रतिशत की हिस्सेदारी है कंपनी में, ये काफ़ी अच्छी बात है। लेकिन यहाँ देखेंगे तो हंड्रेड परसेंट प्लेजिंग है, अर्थात प्रमोटर्स ने अपने सभी शेयर्स को गिरवी रखा हुआ है। प्रमोटर्स अपने शेयर्स को गिरवी कब रखते हैं? जब इनके पास रुपयों की कमी हो जाती है, उसके लिए अपने शेयर्स को गिरवी रखते हैं। तो इन्होंने पूरा का पूरा share अपना गिरवी रखा हुआ है। पब्लिक के पास लगभग उनतीस परसेंट की हिस्सेदारी है, तो इसमें ऑपरेटर्स भी गेम खेल रहे हैं। अब बात करें बुक वैल्यू की, तो देखिए बुक वैल्यू भी निगेटिव में है, आर ओ ई भी निगेटिव में है और आर ओ सी दोनों, मतलब जो काम की चीज़ है सब निगेटिव में है। तो अगर ओवरऑल बात करें तो फंडामेंटली कंपनी उतना स्ट्रांग नहीं है, फ्यूचर में सस्टेन कर पाएगी यह कहना बहुत मुश्किल है। हालांकि क्वार्टरली रिजल्ट धीरे धीरे बेहतर होते हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन फिर भी यह कहना मुश्किल है कि लॉन्ग टर्म के उद्देश्य से कंपनी में आप पैसा लगा कर रखिए, ऐसा सही नहीं होगा, कोई सजेस्ट नहीं करेगा। जितनी बुरी स्थिति में कंपनी फंसी हुई है उससे उबरने में कंपनी को सालों लग जाएंगे। हालांकि जो नए लोग हैं इस कंपनी में एंट्री लेना चाहते हैं उनके लिए अपॉर्चुनिटी ये है कि share प्राइस अगर आठ छः रुपये के आसपास आता है तो यहाँ पर आप बाई कर सकते हैं, लेकिन पेनी स्टॉक है तो मेरा बार बार सजेशन होता है कि पेनी स्टॉक में उतना ही रुपये लगे जितना आप भूल जाने के लिए तैयार हैं। मेरे जैसा आदमी दो चार सौ रुपये इसमें लगा के छोड़ देगा, अगर ऑपरेटर्स के भाग से कंपनी का share प्राइस ऊपर गया तो मुनाफा हो जाएगा, नहीं गया तो अगर लॉस हो भी जाता है तो कोई तनाव मुझको नहीं होगा। तो आप भी ऐसा कर सकते हैं। बाकी वो लोग जो बहुत हाई प्राइस पर इस कंपनी के share को बाई कर लिए हैं और वो फंस चुके हैं, उनको नुकसान हो रहा है, तो अगर ज़्यादा नुकसान हो रहा है तो बेच कर निकल जाए, दूसरा तो कोई उपाय है नहीं। बाकी मेरा सजेशन यह रहेगा कि चौदह फरवरी ज़्यादा दिन नहीं है, चौदह फरवरी तक रुक जाइए, क्वार्टर थ्री के नतीजे आने वाले हैं और इस बात की पूरी संभावना है कि अगर क्वार्टर थ्री के नतीजे अच्छे आते हैं तो share प्राइस ऊपर जाएगा, ऑपरेटर्स ही ऊपर लेके जाएंगे क्योंकि प्रमोटर्स तो इसमें नहीं है मानकर चलिए, तो आपको थोड़ा बहुत मुनाफा हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, मैं जो बताना चाह रहा था आपको समझ में आया होगा। अगर मन में कोई सवाल है तो मुझसे पूछिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।